Praise the Lord. प्रभु बहुत महान है। आमीन, हालेलुया। परमेश्वर की बहुत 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 कृपा है। पूरे हफ्ते परमेश्वर ने बहुत बारिश गिराई, लेकिन आज के दिन परमेश्वर ने, ये परमेश्वर का प्रेम है। आमीन। हम छोटी छोटी बातों में उसके प्रेम को देखें। आमीन। अच्छी नींद आए, विश्वास करिए उसका प्रेम है। आमीन। दुख में, मुसीबतों में आपके अंदर शांति आए, विश्वास करिए उसका प्रेम है। वो आपसे बहुत प्रेम करता है और वो चाहता है कि मैं अपने बच्चों के अंदर उस प्रेम को दिखाऊं, मेरे बच्चे उस प्रेम को देखें। Praise the Lord. इसलिए वो कहता है कि मुझ में बने रहो, मुझ में बने रहो। हम जब संसार में बन जाते हैं, हम जब अपने आप को अपने बिजनेस, अपनी नौकरी की चिंताओं में घेर लेते हैं, तब हम उसके चिन्ह को नहीं समझ पाते, तब हम उसकी बातों को समझ नहीं पाते, उसके इशारों को समझ नहीं पाते। ये उसके इशारे हैं। आमीन, हालेलुया। आपके अंदर शांति का आना उसका इशारा है कि वो आपके पास है। आमीन। दुश्मनों का आते हुए भाग जाना या मोड़ ले लेना इशारा है कि वो आपकी लड़ाई लड़ रहा है। आमीन। हमें उस इशारों को समझना है, हमें उसके प्यार को महसूस करना है। वो आपसे हर पल प्यार करता है, वो आपको हर पल बताना चाहता है कि वो आपके पास है, हर पल। आप नहीं जानते, आपके माता पिता आपसे इतना प्यार नहीं करते जितना वो आपसे प्यार करता है। आप कैसे लेटते हैं, कैसे उठते हैं, कैसे बैठते हैं, आपके सिर के बाल कितने गिरे हैं, कितने उग आए हैं, he knows, उसको पता है। वो आपके बालों की गिनती तक जानता है। आपके माँ बाप को पता है आपके बालों की गिनती? पता है आपकी मम्मी को? वो जानता है। Praise the Lord. सोचिए वो आपको कितना प्रेम करता है।
लेकिन हम इस संसार की चकाचौंध में उसके प्रेम को भूल जाते हैं और ये उसे अच्छा नहीं लगता, ये उसे अच्छा नहीं लगता है। मेरा बच्चा मेरे प्रेम को भूल जाए। जब इजरायलीस को वो मिस्र से दासत्व के जीवन से लेकर आया था, प्रेज़ the Lord, जरा जरा सी बात पर इजरायलीस जो थे वो भूल जा रहे थे। उनको प्यास लगती थी, कुड़कुड़ाने लगते थे। वो भूल जा रहे थे कि अरे हमारे पिता ने, परमेश्वर ने 400 साल के दासत्व से हमको छुड़ाया है। छोटी छोटी बातों में कुड़कुड़ाते थे, छोटी छोटी बातों में परमेश्वर को दोष देते थे। आज खाना नहीं मिला, आज भूख लग रही है, ये मन्ना हम रोज ऐसा ही खाएंगे। इंसान जो है वो कभी सेटिस्फाई नहीं होता, इसीलिए उसे रोज नया खाना चाहिए। रोज आज चिकन बनाया, आपकी पत्नी 2 दिन चिकन बना देगा, क्या है ये रोज का चिकन, 15 दिन नहीं बनाए, अरे यार चिकन कहाँ है? यानी कि आप सेटिस्फाई होते ही नहीं है। परमेश्वर आपको एक सा बनाना चाहता है। परमेश्वर आपके स्वभाव में एकता और एक मन रखना चाहता है, इसलिए उसने 40 साल तक एक ही मन्ना खिलाया। हालेलुया। एक ही मन्ना खिलाया 40 साल तक, क्योंकि आप उस स्वभाव को, उस स्वाद को समझ लें जो परमेश्वर का है। आप जब स्वर्ग में जाएंगे क्या मिलेगा आपको? अरे किसी को नहीं पता। मन्ना मिलेगा। क्या मिलेगा? आमीन। परमेश्वर चाहता है उस स्वाद को आप चख लें, और वो स्वाद यीशु की रोटी का है, यीशु की देह का है। आप जब उस रोटी को लेते हैं, आप जब यीशु की देह को आपने अगर चख लिया है, तो उस जैसा स्वाद दूसरा कुछ नहीं होगा। Praise the Lord. वो महान है। और उसने सबसे पहले जब आपका उद्धार हुआ, आप चुने गए, आपको क्या दिया? विश्वास। मसीहों के जीवन में सबसे खतरनाक चीज पता क्या है?
अगर आप विश्वास के द्वारा काम नहीं करते हैं तो आपका उद्धार छीन लिया जा सकता है। विश्वास का वरदान, जैसे ही आप प्रभु में आते हैं आपको परमेश्वर विश्वास का वरदान देता है। Praise the Lord. विश्वास कि वो है, विश्वास कि यीशु मसीह ने आपके लिए लहू बहाया है, विश्वास कि आप उसके लहू बहाने से शुद्ध हो चुके हैं, विश्वास कि आपके पास आशा है कि आप स्वर्ग में जाएंगे और उत्तराधिकार आपके लिए है। आमीन। विश्वास कि परमेश्वर का सामर्थ आपकी जमीन पर रक्षा करता है। जब हम प्रभु में आते हैं, जब हम परमेश्वर हमें चुनता है, यीशु चुनता है, तो हमें सबसे पहले विश्वास का वरदान देता है और उस विश्वास के वरदान के द्वारा हमें हर काम करना है। हमारे हर काम में विश्वास दिखना चाहिए। अगर आपके काम में विश्वास नहीं है, देखिए शैतान का काम यह है हर काम में आपके अंदर संदेह डालना। आप जो भी काम करने जाएंगे, ये काम होगा या नहीं होगा, कितना होगा सफल, अच्छा होगा कि नहीं होगा, कहीं आदमी गड़बड़ तो नहीं करेंगे, ये मजदूर सही है कि नहीं सही है, आज ये लेट क्यों आए, आज ये पहले क्यों आए। यानी कि हर बात में शैतान का मकसद है आपके अंदर संदेह डालना, आपके विश्वास को कमजोर करना। लेकिन प्रभु क्या कहता है कि अगर आपने विश्वास किया है कि वो आपके साथ है, आपका अगर विश्वास है कि आपने जो मांगा है वो आपको मिलेगा, तो आपको उसी के अनुसार कार्य करना है, तब आपकी जीत है। Praise the Lord. याकूब का 2:14, James 2:14 and 26 also. याकूब, जेम्स की पत्री 2:14 पढ़िए बेटा।
हे मेरे भाइयों, यदि कोई कहे कि मुझे विश्वास है पर वो कर्म ना करता हो, तो इससे क्या लाभ?
हाँ हाँ।
क्या ऐसा विश्वास कभी उसका उद्धार कर सकता है?
अगर आप विश्वास करते हैं कि यीशु है, अगर आप विश्वास करते हैं कि आप शुद्ध हो चुके हैं, अगर आप विश्वास करते हैं कि पापों शापों से आप मुक्त हो चुके हैं, और उस जैसा कर्म ना करें, उस जैसा काम ना करें, तो क्या फायदा? हेलो, ये क्या है? कलीसिया। ये है परमेश्वर का भवन। आमीन। कितने विश्वास करते हैं कि आज आप प्रभु के सामने बैठे हैं, आप प्रभु घर में बैठे? अगर अभी भी आपको डर लग रहा है, आपके अंदर संदेह है, इसका मतलब आपका यहां बैठना ईमानदारी से नहीं है, विश्वास से नहीं है। आप आ तो गए हैं कलीसिया, लेकिन आपने पूरा विश्वास नहीं किया, आप विश्वास के संग बैठे नहीं हैं, आप विश्वास के संग बैठे नहीं हैं। कितने लोग हैं जो चर्च आने के बाद कहते हैं मैं आज चर्च जा रहा हूं। अरे ऐसी कम तैसी इन मेरी प्रॉब्लम्स की, विपत्तियों की आज मैं कलीसिया जा रहा हूं और जब मैं वापस आऊंगा तो शुद्ध होकर आऊंगा। आप कहां पर आए हैं? प्रभु के घर में आए हैं, मुझे सुनने के लिए नहीं आए आप। जिस दिन आप इस विश्वास के संग बैठेंगे कि मैं परमेश्वर के घर में बैठा हूं, मुझे मेरे पिता ने बुलाया है, मैं अपने पिता के सामने मिलने जा रहा हूं, वो सर्वशक्तिमान है, स्वर्ग और धरती का रचयिता है वो। Praise the Lord. आज मैं यहां से खाली हाथ नहीं जाऊंगा। मेरी सारी निराशाएं, मेरी सारी मुसीबत, मेरा सारा संदेह मैं अपने पिता के सामने रखकर आजाद होकर जाऊंगा। मैं किसके पास आए हैं आप? लेकिन वो कब होगा? जब आप विश्वास के संग इस कलीसिया में बैठेंगे, जब आप ये महसूस करेंगे, आप अंगीकार करेंगे कि मैं, यीशु मेरे सामने है, यीशु यहीं पर है, पवित्र आत्मा यहीं पर है, पिता परमेश्वर का आशीष यहीं पर है। आमीन, हालेलुया। इसलिए वो कहता है कि अगर तू विश्वास करे और विश्वास के जैसा कर्म ना करे तो तेरा उद्धार। लगाइए यहां पर 2:14 क्यों निकाला? जेम्स 2:14 लगाए रखिए, पढ़िए।
हे मेरे भाइयों, यदि कोई कहे कि मुझे विश्वास।
हाँ, उससे क्या लाभ? क्या ऐसा विश्वास कभी उसका उद्धार कर सकता है? यानी कि आपका विश्वास के संग काम ना करना आपका उद्धार छीन सकता है। आप जानते हैं कि आप यीशु मसीह ने आपको चुना है, आप जानते हैं कि आप विश्वासी हैं, आप जानते हैं कि आपने बपतिस्मा लिया है, लेकिन अगर आप विश्वास के संग काम नहीं कर रहे हैं तो वो जो आपका अविश्वास है वो आपका उद्धार छीन सकता है। कैसे? क्योंकि आपका विश्वास जब अविश्वास में बदलता है तो आप प्रभु से दूर हो जाते हैं और शैतान के करीब आ जाते हैं। फिर आप क्यों दूर हुए? आपके अंदर अविश्वास क्यों आया? क्योंकि आप शैतान की सुन रहे हैं। आपको शैतान अच्छा लगने लगा है, आपको शैतान का संसार अच्छा लगने लगा है।
वो दोस्त अच्छे लगने लगे हैं जो गालियां देते हैं, जो व्यभिचार करते हैं, जिनके अंदर गंदगी है, वो अच्छे लगने लगे हैं। अगर आपको वो दोस्त अच्छे लगने लगे हैं तो आप जान लीजिए ये चिन्ह है कि शैतान आपके अंदर काम कर रहा है। लेकिन अगर आपको आपकी संगति लगती है कि मेरा दोस्त यार गलत है, मुझे उससे नहीं मिलना चाहिए, अगर आपके अंदर एक बोझ आता है कि नहीं यार, he is not a right person, ये गलत बात करता है, ये दारू पीता है, ये व्यभिचार करता है, नहीं नहीं नहीं, इसकी बातों में सही नहीं है, और आपके अंदर एक बोझ आता है, तो समझिए कि पवित्र आत्मा आपका हाथ पकड़कर परमेश्वर की ओर लेकर आ रहा है। पवित्र आत्मा चाहता है कि आप वहां से उठें, इसलिए वो आपको बोझ दे रहा है, इसलिए वो आपको बता रहा है कि ये काम तुम्हारे लिए नहीं है, ये भाई ये बहन तुम्हारे लिए नहीं है। आमीन। विश्वास के साथ काम करना। इसी का 26वां क्या है? देखिए क्या लिखता है, 2 का 26वां,
अतः जैसे देह आत्मा के बिना मरी हुई है, वैसे ही विश्वास भी कर्म बिना मरा हुआ है।
विश्वास के कर्म के बिना विश्वास मरा हुआ है। कितनों के पास मरा हुआ विश्वास है? Very good. और कितनों के पास जिंदा विश्वास है? जिंदा विश्वास का मतलब पता है ना, हर काम आप विश्वास के संग करते हैं। आपने मांगा, आपने प्रार्थना की और आपने विश्वास किया कि ये होगा, क्योंकि मैंने अपने पिता से प्रार्थना की है। परमेश्वर क्या चाहता है? परमेश्वर चाहता है कि आपको विश्वास का वरदान क्यों दिया है? ताकि आप उसके प्रोमिसेस को समझ लें, उसके प्रोमिसेस को आप स्वीकार करें। दूसरा पतरस 1:3 पढ़िए, दूसरा पतरस 1:3 और 4।
क्योंकि उसकी ईश्वरीय सामर्थ्य ने सब कुछ जो जीवन और भक्ति से संबंध रखता है, हमें उसकी पहचान के द्वारा दिया है।
क्योंकि उसके ईश्वरीय सामर्थ्य ने सब कुछ, ईश्वरीय सामर्थ्य ने, परमेश्वर का सामर्थ, यीशु का सामर्थ, ध्यान दीजिए आपके जीवन में कौन काम कर रहा है? उसका सामर्थ। वो कहता है कि उसके ईश्वरीय सामर्थ्य ने सब कुछ जो जीवन और भक्ति से संबंध रखता है हमें उसकी पहचान के द्वारा दिया है।
आपके जीवन से जो जो चीजें संबंध रखती हैं वो आपको दिया जा चुका है। आपके जीवन के लिए जो जो चीजें जरूरी हैं, रोटी कपड़ा मकान उसने दे दिया है। इसके लिए रोते हैं ना आप। क्या कह रहा है? जीवन से संबंधित और भक्ति से संबंधित आपको जो जो चीजें चाहिए उसके पहचान के द्वारा आपको मिल चुकी हैं। ये जो पहचान शब्द है ना, हेलो, आप लोग क्यों नहीं समझ पा रहे हैं कि उसने आपको दिया है? क्योंकि आपकी पहचान उससे कम है। जिस दिन आपकी पहचान यीशु से बढ़ गई, जिस दिन आप यीशु मसीह को पूरी तरीके से पहचानने लगे, उस दिन आप मांगेंगे नहीं। आप नहीं मांगेंगे। आपके घर में दाल खत्म होगी ना तो परमेश्वर का स्वर्गदूत आएगा और भर देगा। यस, आपकी पहचान उसके संग मजबूत होनी चाहिए। कभी कभी घर में सब कुछ होता है, फिर भी खाने का मन नहीं करता, फिर भी कहता अरे यार नहीं यार, नौकर भी है, नौकरानी भी है, मालकिन आज चिकन बनाओ, नहीं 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 यार, मालकिन ये राजमा बनाओ, नहीं नहीं नहीं, आज क्या बनाऊं, बारिश है पकौड़े बनाओ, नहीं, चल तू जिद कर रही है पकौड़े बना दे, पकौड़े बने हुए पड़े हुए, खाने का मन ही नहीं कर रहा है। क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि आपकी पहचान नहीं है। आपने पैसा तो मांग लिया, आपने नौकर तो मांग लिए, आपने कार तो मांग ली, लेकिन आपने परमेश्वर से अपनी पहचान नहीं बढ़ाई। जिस दिन आप यीशु के संग अपनी पहचान बना लेंगे ना, उस दिन मेरे बहन परमेश्वर बिन मांगे आपको देगा। और वो अगर आधी रोटी भी देगा ना, तो उसमें आपको स्वर्गीय स्वाद का आनंद लगेगा। उस आधी रोटी में, अगर उस रोटी में तेल भी नहीं लगा होगा, उस रोटी में घी भी नहीं लगा होगा, तब भी आपको वो रोटी तृप्त करेगी। आमीन। क्योंकि आपकी पहचान उससे बढ़ गई है। तो अपनी पहचान बढ़ाइए और उसके लिए विश्वास का वरदान जो उसने दिया है वो काम करिए और उसके जैसा काम करिए, विश्वास के द्वारा काम करिए। Praise the Lord. आप कैसे करेंगे विश्वास के द्वारा काम? जैसे वचन कहता है कि मैं हूं, मैं तुझे धोखा नहीं दूंगा, ना मैं तुझे त्यागूंगा। वचन पढ़ा हुआ हमने, मैं तुझे धोखा नहीं दूंगा, मैं तुझे कभी नहीं त्यागूंगा। Praise the Lord. मत्ती 6:31 क्या कहता है? तू क्या खाएगा, तू क्या पहनेगा, तू क्या पिएगा इसकी चिंता मत कर। हेलो, लिखा हुआ है Matthew 6:31। Praise the Lord, hallelujah. आपको क्या करना है? आपको इन प्रॉमिसेस पर विश्वास करके उस जैसा काम करना है। तू क्या खाएगा उसको पता है ना, उसने आपको रचा है कि आपका पेट भी आपको भूख लगती है। He knows ना, आपकी हर चीज जानता है वो। आप कितने मजबूत हैं, आप कितने ताकतवर हैं, वो सब जानता है। आपको बताने की जरूरत नहीं है उसे। उसने रचा है आपको, उसने आपको रचकर आपकी मां के कोख में डाल दिया। हेलो, उससे कुछ नहीं छुपा। इसलिए जब परमेश्वर के सामने जाइए, नंगे होकर जाइए। आप छुपाते हैं कि परमेश्वर को नहीं बताएंगे कि मैं थोड़ा स्वार्थी भी हूं, मेरे अंदर थोड़ा व्यभिचार भी है, परमेश्वर को नहीं बताएंगे। आप बताएंगे तो उस पाप से मुक्त हो जाएंगे। आप समझते हैं कि परमेश्वर को नहीं पता, मैं किसी को धोखा दे रहा हूं, अरे प्रभु को क्या पता, माफी मांग लेंगे। नहीं मेरे भाई, उसने आपको रचा है, ये मत भूलिए। हर अंग अंग उसने आपको बनाया है। मां की कोख में डालने से पहले यिर्मयाह 1:4 और 5 का लिखता है। यिर्मयाह 1:4 और 5, जल्दी पढ़िए बेटा। यिर्मयाह 1:4 और 5, जल्दी पढ़िए।
तब यहोवा का ये वचन मेरे पास पहुंचा, गर्भ में रचने से पहले ही मैंने तुझ पर चित्त लगाया और उत्पन्न होने से पहले ही मैंने तेरा अभिषेक किया।
हाँ, आमीन। गर्भ में रचने से पहले मैंने तुझ पर अपना चित्त लगाया। आज तो आपके आंख कान हैं, आपका अस्तित्व दिख रहा है। जब आप कुछ नहीं थे, जब आपका अस्तित्व नहीं था, जब आपका कोई रूप नहीं था, जब आपका कोई नाम नहीं था, उस समय परमेश्वर ने आप पर अपना मन लगाया है। आप सोचिए, आमीन। इस प्रॉमिस को समझिए आप कि वो कितना प्रेम करता है आपको। जब आप कुछ नहीं थे, आपका अस्तित्व नहीं था, आपका नाम नहीं था, आपका कुछ भी अंश नहीं था, अक्स नहीं था, उस समय परमेश्वर ने आप पर अपना मन लगाया है और आपका अभिषेक किया है।
और बताया है कि तू मेरा है, तू मेरा है। आमीन। वो चाहता है कि मेरा बच्चा जिस पर मैंने उत्पन्न होने से पहले चित्त लगाया है, जिसका मैंने अभिषेक किया है, वो मेरा बना रहे। कब बनेगा? कब बना रहेगा? जब आप विश्वास के वरदान के द्वारा अपना हर काम विश्वास के संग करेंगे कि वो है, वो है। आमीन। मरियम के बारे में सुना आपने? मरियम जैसा विश्वास, वो पहली औरत थी जो बिना आदमी के मां बनी थी। उससे पहले इतिहास में कभी नहीं हुआ। वो परमेश्वर को जानती थी, लेकिन आप सोचिए कि उसका विश्वास कितना था। जैसे ही उसकी मंगनी यूसुफ के साथ हुई और जिब्राइल दूत ने आकर कहा कि परमेश्वर का आत्मा तुझ पर उतरेगा, आच्छादित होगा और तू एक पुत्र को जनेगी, उसका नाम यीशु रखना। आमीन। Praise the Lord. क्या आपके लिए आम बात है ये? बच्चे का बीज आना एक औरत के लिए आम बात है क्या? आमीन। क्या उसे एक्सपीरियंस था? वो कुंवारी थी। जैसे ही जिब्राइल दूत ने किया, अनाउंस किया, उसको घोषणा दी, परमेश्वर का आदेश दिया, उसने उस विश्वास के संग उसको स्वीकार किया और वो कहीं नहीं गई। ना उसने यूसुफ को जाकर बताया, ना उसने किसी सगे संबंधी को बताया कि मेरे संग ये हुआ है। आज तक कभी भी कोई भी कुंवारी औरत मां नहीं बनी थी। आप सोचिए, उसका विश्वास उसके साथ क्यों रहा? क्योंकि उसने संदेह नहीं किया, उसने किसी को बताया नहीं। अगर हो सकता किसी को बताते थे, अरे क्या तू पागल हो गई क्या, वो परमेश्वर है, कभी आज तक हुआ है क्या? एक तू औरत है, तू कैसे मां बन सकती है बिना आदमी के? यूसुफ से कहती हूँ, यूसुफ कहता अरे नहीं नहीं, तुम गलतफहमी हुई है, तुम परमेश्वर से ज्यादा प्यार करती हो इसलिए ऐसा तुम सोच रही हो। उसको संदेह आता। आपका विश्वास अविश्वास में क्यों बदलता है? क्योंकि आप अपना दर्शन उन लोगों को देते हैं जो इस योग्य नहीं है। आप अपना दर्शन, आप अपना विश्वास, आप उस प्रतिज्ञा को जो परमेश्वर ने आपको दिया है, आप उन लोगों को मत दीजिए जो इस योग्य नहीं है।
आप समझे? मान लीजिए आपका पिता विश्वासी नहीं है और आप अपने पिता को बताएं कि परमेश्वर ने कहा है कि मैं कुमारी मां बनूंगी, वो एक्सेप्ट करेगा? वो आपको सपोर्ट करेगा? आमीन। यूसुफ ने क्या गलती की थी? यूसुफ ने अपना दर्शन कि चांद सितारे तेरे सामने झुकेंगे, अपना दर्शन अपने भाइयों को बताया जिनको दर्शन समझने की अकल नहीं थी। अपना दर्शन उनको मत बताइए जिनको अकल नहीं है। जो आप समझते हैं कि परमेश्वर ने आपसे कहा है, उस आदमी से कहिए, पासवान से कहिए जो समझता है। यूसुफ ने गलती की, अपने भाइयों से कहा कि चांद सूरज मेरे सामने झुकेंगे, उन्होंने बेच दिया उसे। मरियम ने गलती नहीं की। मरियम को जैसे ही पता लगा, जैसे ये आदेश हुआ, जैसे उसे प्रतिज्ञा मिली मरियम को, उसको नहीं पता था कि कैसे बीज आएगा। हेलो, पवित्र आत्मा कब आने वाला है उसको नहीं पता, कैसे आने वाला है उसको नहीं पता, कैसे वो बीज बच्चे का रूप ले लेगा उसे नहीं पता। लेकिन उसके पास क्या था? विश्वास कि परमेश्वर के मुख से निकला है वो होगा। और उसके लिए उसने क्या किया? इमीडिएट वो एलीशिबा के पास गई, उसकी बहन जिसको बच्चा नहीं था। और जिब्राइल ने कहा था कि एलीशिबा के पास बच्चा होने वाला, 6 महीने की है वो गर्भ से। आमीन, हालेलुया। आप अपने विश्वास का इस्तेमाल कहां करें? अगर आप किसी ऐसे आदमी के सामने अपने विश्वास का इस्तेमाल करेंगे जो कि जिसके अंदर विश्वास नहीं है, आपका विश्वास भी कमजोर हो जाएगा। पहले अपने विश्वास को सुदृढ़ करिए, अपने अंदर विश्वास पैदा करिए, विश्वास के संग चलना सीखिए, विश्वास के संग जीना सीखिए। आज आपको कुछ भी चाहिए परमेश्वर से मांगिए। मैं अपने बच्चे को ही सिखाता हूं, आपको जो कुछ चाहिए पिता से मांगिए, पिता से मांगिए। मैंने परमेश्वर से ही मांगा है। कुछ भी मुझे चाहिए मैं पिता से मांगता हूं।
किसी से नहीं मांगता मैं। मैंने आज तक कितने, सुबह से शाम तक इतने फोन आते हैं मुझे प्रार्थना के लिए, ये सब सुन रहे हैं Youtube पर। मैंने आज तक किसी से प्रार्थना के लिए पैसा नहीं मांगा, किसी से भी। मैं प्रार्थना करता हूं और रख देता हूं। मुझे पता है मुझे किससे मांगना है, मुझे पता है मुझे कब मांगना है। Praise the Lord. आप अपने जीवन का आधार विश्वास बनाइए। मरियम ने समझ लिया था। Praise the Lord. वो दुख में भी उसने सुख क्यों उठाया? क्योंकि वो विश्वास के संग कर्म कर रही थी। जैसे उसका पुत्र हुआ, परमेश्वर ने कहा मिस्र चली जा, क्योंकि हेरोदस ने यहां सूचना कर दी है, हेरोदस ने ऐलान कर दिया है कि वो बच्चों को, जो जिन, जिन बच्चों के जन्म हुए उनको मार देगा। और बच्चे को उठाकर, बच्चे को लेकर मिस्र चली गई मरियम और Yusuf. Praise the Lord. Hello. मिस्र में जहां पर वो लोग रहे थे, मैं वो जगह देख कर आया हूं। मैं भी इजराइल गया था। उस गुफा में रहे वो 3 महीने, 3 महीने उस गुफा में रहे। Praise the Lord. वो कैसे जीती? क्योंकि उसने दुख में भी विश्वास का कर्म किया। जो प्रभु ने कहा विश्वास के संग उसको माना। यूसुफ पैसे वाला था। यूसुफ ने मरियम से ये नहीं क्या कह रहे, नहीं यार वहां कहां जाएंगे मिस्र में, यहीं कर लूंगा, संभाल लूंगा, चिंता ना कर, मैं पैसे वाला हूं, यहीं पर तुझे ऐसे ही छुपा दूंगा तो कोई तुझे देखेगा नहीं। मेरे भाई, अगर आप उसको जानते हैं तो उसके अनुसार चलने की ही आदत डाल लीजिए। आप मांगिए कि परमेश्वर मैं आपके अनुसार चलूं, मुझे बुद्धि दीजिए परमेश्वर कि मैं अपना आज का दिन आपके अनुसार बिताऊं, अपने अनुसार ना बिताऊं। इसलिए Bible कहती है, यीशु मसीह कहता है, जो अपना इनकार करेगा वही मेरा क्रूस उठा सकता है। आपको अपना इनकार करना पड़ेगा। अगर आप अपना इनकार नहीं करेंगे तो आप आशीष नहीं पाएंगे। Praise the Lord. इसलिए वो कहता है याकूब की पत्री पहला 2 से आगे पढ़ेंगे।
हे मेरे भाइयों, जब तुम नाना प्रकार की परीक्षाओं में पड़ो तो इसको पूरे आनंद की बात समझो, ये जानकर कि तुम्हारे विश्वास के परखे जाने से धीरज उत्पन्न होता है।
हाँ, आमीन। अब ध्यान दीजिए आप, वो क्या बोल रहा है? ये पत्री किनके लिए? मसीहों के लिए है। किनके पास विश्वास का वरदान है। आमीन। दूसरा पतरस 1:1 निकालेंगे हम, जल्दी से पढ़ लेंगे। दूसरा पतरस 1:1 में क्या लिखा हुआ, जल्दी से पढ़िए।
शमौन पतरस की ओर से, जो यीशु मसीह का दास और प्रेरित है, उन लोगों के नाम जिन्होंने हमारे परमेश्वर और उद्धारकर्ता यीशु मसीह की धार्मिकता द्वारा हमारे समान बहुमूल्य विश्वास प्राप्त किया है।
हाँ हाँ, आमीन। आज आपके पास कौन सा विश्वास है? जो पतरस के पास था। हेलो, आमीन। आज आपके पास वो विश्वास का वरदान है जो पतरस के पास था, जो पौलुस के पास था, जो यूहन्ना के पास था। जब उन्होंने उस विश्वास का उपयोग किया तो आप भी कर सकते हैं। जब उन्होंने मुर्दों को जिंदा किया तो आप भी कर सकते हैं। आपके पास भी वही विश्वास है, लेकिन उन्होंने उस विश्वास का वरदान पाकर विश्वास के काम किए। हम विश्वास का वरदान पाकर संदेह के काम करते हैं। हमारे काम में संदेह होता है, हमारे जीवन में संदेह होता है। इसलिए वो बोलता है कि जब भी विभिन्न परीक्षाओं का तू सामना करे तो उसे बड़े आनंद की बात समझना। पहला पतरस, याकूब का पहला दूसरा पद, हे मेरे भाइयों, जब तू विभिन्न परीक्षाओं का सामना करे तो बड़े आनंद की बात समझो, ये जानते हुए कि तुम्हारे विश्वास के परखे जाने से धीरज उत्पन्न होता है।
धीरज उत्पन्न।
आपका विश्वास कब परखा जाता है पता है आपको? जब आप विश्वास के काम नहीं, काम में आपका विश्वास नहीं होता। आपने विश्वास किया कि मेरा प्रभु मेरे साथ है, प्रेज़ the Lord, मेरा प्रभु मेरी सहायता करेगा, मेरा यीशु मसीह मरकर जिंदा हुआ ताकि मैं आशीष पाऊं, आपने ही विश्वास किया, ठीक है। लेकिन जब आप धंधे पे जाते हैं तो आप विश्वास नहीं करते, आपका विश्वास नहीं होता। हालेलुया। आप छोटा काम करना नहीं चाहते। अगर मान लीजिए आपने किया, जो काम परमेश्वर मुझे देगा आशीषित होगा, और एक फोन आया, आप कर रहे हैं 20,000 महीने का काम, और एक फोन आया कि अरे भाई ये 4,000 महीने की जॉब है, करो, तुम कर लो। अरे नहीं यार, 4 महीने कैसे कर सकता हूं मैं? 20,000 की सर्विस कर रहा था मैं अभी 2 महीने पहले तक, और अभी 4,000 रुपए की महीने की सर्विस है, कैसे कर लूं? अरे तुमने किस पर विश्वास किया है? आमीन। क्या पता आपको 4,000 से 4 लाख की ओर वो आपको लेके जाए। आमीन। आप नहीं जानते हैं, यूसुफ 12 साल तक कैदी था और उसके बाद परमेश्वर ने उसे प्रधानमंत्री बना दिया।
Praise the Lord, hallelujah. आपने विश्वास के संग प्रार्थना की ना कि परमेश्वर मुझे काम दे, मैं काम करूंगा, मुझे आशीष दे, और फोन आया। आमीन। अक्सर यही होता है, हम डगमगा जाते हैं। नहीं, हमारा विश्वास परखा जाता है। क्या लिखा हुआ है? ये जानते हुए तुम्हारे विश्वास के परखे जाने से धीरज उत्पन्न होता है, पर धीरज को अपना पूरा काम करने दो।
कि तुम
परमेश्वर तुम्हें क्यों नहीं दे? आपको पता है, एक चीज आपको पता है, परमेश्वर आपके जीवन में परीक्षाएं, विपत्तियां, संकट क्यों लाता है? क्यों लाता है पता है? ताकि आपके अंदर वो स्वभाव पैदा कर सके, धीरज, उसका विश्वास पैदा कर सके। वो परीक्षाओं में देखना चाहता है कि मेरा बच्चा मुझसे कितना प्यार करता है। इन विपत्तियों से, परीक्षाओं से डर कर वो भाग तो नहीं रहा, या कैसा कह रहा है कि नहीं मेरा पिता है, कोई बात नहीं। अय्यूब का नाम सुना आपने? अय्यूब, सब कुछ उसका खो गया, बच्चों से लेकर दौलत से लेकर नौकर से लेकर सब कुछ, लेकिन फिर भी वो धीरज के संग कहता रहा कि मेरा परमेश्वर अंत में मुझे आशीष देगा। हालेलुया, मेरा परमेश्वर मुझे आशीष देगा। आमीन। क्यों कहा? क्योंकि वो जानता था वो कौन है। मेरे भाई, मेरी बहन, अगर आप जानते हैं कि यीशु कौन है तो विपत्तियां और संकट में अपने आप को हिलाइए मत। Praise the Lord. मुझे वो विश्वास अच्छा लगता है जैसा शद्रक मेशक अबेदनगो के साथ था। जब नबूकदनेस्सर ने उसे बुलाया और कहा कि ये मूर्ति है, तुझे इसके सामने झुकना होगा, कहता नहीं झुकेंगे। कहता नहीं झुकेगा तो ये सामने जलती हुई भट्टी है आग की, उसमें डाल दिया जाएगा। उसने कहा नबूकदनेस्सर, परमेश्वर हमें बचाएगा, और अगर वो हमें नहीं भी बचाएगा तो भी मेरा परमेश्वर है वो। जिस दिन आपके जीवन में परीक्षाएं आए, जिस दिन आपके जीवन में विपत्तियां आए, आप शैतान से बोलिए, ऐ शैतान, ये परीक्षाएं मेरा क्या कर लेंगी? आमीन। मेरा घर का किराया नहीं मिलेगा ना सही, मुझे रोटी नहीं मिलेगी ना सही, मुझे नौकरी नहीं मिलेगी ना सही, लेकिन मेरा प्रभु मेरे साथ है। आमीन। जिस दिन आप इस विश्वास के संग बढ़ेंगे ना, आपके धंधे खुल जाएंगे, चमत्कार होगा, दरवाजे खुलेंगे आशीषों के, और आप देख नहीं पाएंगे, आप संभाल नहीं पाएंगे उन आशीषों को। आप चैलेंज करिए शैतान को, परेशानी तो आएंगी, विपत्तियां भी आएंगी, लेकिन नहीं, हमारे अंदर विश्वास है, मेरा प्रभु है जिसने मेरे लिए जान दी है। आमीन। और वो मेरे लिए जिंदा बैठा है। अभी भी उसके हाथों में स्वर्ग में परमेश्वर के दाहिनी ओर बैठा हुआ यीशु मसीह, और उसके हाथों से लहू बह रहा है, और वो लहू बताता है कि वो मुझसे कितना प्रेम करता है। अभी भी 2000 साल हो गए, उसका लहू बंद नहीं हुआ है, अभी भी उसका लहू जीवित है। हालेलुया। इसलिए कुछ भी परीक्षाएं आए, कभी भी विपत्ति आए, संकट आए, उसके लहू से अपने आप को शुद्ध करिए। उसका लहू जीवित है, उसके लहू को मांगिए, उसके लहू से अपने संकट को दूर करिए, अपनी बीमारियों को दूर करिए, मांगिए उससे। Praise the Lord. लेकिन विश्वास के संग करिए। Praise the Lord. पांचवा क्या लिखा है? यदि तुम में से किसी को बुद्धि की कमी हो तो वो परमेश्वर से मांगे और उसे दे दी जाएगी। किस बुद्धि की काम कर रहा है आप? यहां पर इस वचन को समझते नहीं है, और कई प्रचारक वचन को समझते नहीं है। वो समझाएंगे अगर आपको काम मांगना है तो कैसे मांगे हम काम। अगर आपको बुद्धि नहीं है, वचन को समझने की बुद्धि लाइए। सबसे बड़ी बात है, आप बुद्धि का मतलब क्या है कि अगर आपको किसी को बुद्धि की कमी है तो वो मांगे। क्या मांगना है? कि मुझे जो आपने विश्वास का वरदान दिया है मैं उसको कैसे उपयोग करूं। हालेलुया। कैसे उपयोग करूं? चाहे कितने भी संकट हो, हेलो मेरी तरफ देखिए, चाहे कितने भी संकट हो, चाहे कितनी भी परीक्षाएं आपके जीवन में हो, जब मेरी बहनें सब्जी बनाती हैं तो क्या मसाला ज्यादा या नमक ज्यादा डालती हैं? कुछ भी हो, आपका नमक उतना ही जलेगा, हल्दी उतनी डलेगी। चाहे पति ने मारा हो, चाहे घर में खाना नहीं हो, चाहे कुछ भी हो, चाहे बेटे ने प्रॉब्लम की हो। Praise the Lord. Hello, amen. आपका विश्वास, जो आपका कर्म है, वो ये होना चाहिए जैसे मरियम ने जिया। Praise the Lord. Maryam जान गई थी कि उसके कोख में परमेश्वर है, उद्धार करता है। जब जोशी आ रहे थे उसको देखने के लिए, जोशी ने देखा, जोशी आए उसके सामने। आपको पता है मिस्र में जाने से पहले परमेश्वर ने उसे आशीष भेजी। जब परमेश्वर ने उसे मिस्र भेजना था, उससे पहले उन्होंने जोशी को भेजा परमेश्वर ने, और जोशी ने लोबान दिया, सोना दिया, पैसा दिया। आमीन। जब आप परमेश्वर के बन जाते हैं ना, तो अलौकिक रूप से आपके जीवन में आशीष आता है।
अलौकिक रूप से। आपने सोचा नहीं होगा। क्या मरियम जानती थी जोशियों को? जोशी पूरब दिशा से ढूंढते हुए आए थे और अपने संग लेकर आए थे लोबान, सोना। आमीन, हालेलुया। और Bible आप पढ़ेंगे, मत्ती पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि जब वो दे रहे थे, मरियम सिर्फ उनको देख रही थी। और मैं महसूस करता हूं कि वो धन्यवाद दे रही होगी कि पिता तो कितना महान है। हालेलुया। और उसके बाद परमेश्वर ने कहा मिस्र जाओ। आमीन। वो आपको भूखा नहीं सुलाएगा, वो आपसे ज्यादा आपको प्यार करता है। उसने आपको आपकी मां के कोख में डालने से पहले आपके ऊपर चित्र लगाया है। वो सब कुछ जानता है। हमें अपना कदम विश्वास के संग बढ़ाना है। Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. छठा, पर विश्वास से मांगे और तनिक भी संदेह ना करे, क्योंकि जो संदेह करता है वो समुद्र की लहरों के समान है जो हवा से उठती और उछलती हैं। ऐसा मनुष्य ये आशा ना रखे कि उसे परमेश्वर से कुछ भी प्राप्त होगा, क्योंकि दुचित्ता होने के कारण वो अपनी सारी चाल में अस्थिर है। डबल स्टैंडर्ड मत रखिए, डबल स्टैंडर्ड नहीं रखिए, दो नाव में पैर मत रखिए। बिना विश्वास के आप एक ऐसी लहर हैं जो कभी उठती है कभी गिरती है। कभी आप प्रभु के करीब हो जाते हैं, जरा सी रोशनी आती, जरा सी धूप आती है, आप पीछे हट जाते हैं। नहीं, आपका विश्वास एक मजबूत होना चाहिए। अगर आपका डबल स्टैंडर्ड है, दुचित्ता अगर आपका स्वभाव है, आप कभी आशीष नहीं पाएंगे। समझते हैं दुचित्ता स्वभाव? डबल स्टैंडर्ड नहीं। प्रभु है, पत्नी के कहने से चर्च में आ रहे हैं? नहीं, गलत है। पति के कहने से मैं आ रही हूं? नहीं। घर में मन नहीं लग रहा इसलिए आ रही हूं? नहीं। आपके विश्वास में एक चित्त होना चाहिए। यीशु है और वो मेरा काम करेगा। यीशु है और उसने मुझे चुना है। वो असंभव को संभव करने वाला है। इब्रानियों 11:6 क्या कहता है? इब्रानियों 11:6 जल्दी पढ़िए। हिब्रू 11:6।
हालेलुया। पढ़ सकते हैं?
और विश्वास बिना उसे प्रसन्न करना अनहोना है, क्योंकि परमेश्वर के पास आने वाले को विश्वास करना चाहिए कि वह है और अपने खोजने वालों को प्रतिफल देता है।
हाँ हाँ, जो विश्वास के संग उसको खोजते हैं, जो विश्वास करते हैं कि वो है। आप यहां बैठे हुए हैं, अगर आप विश्वास के संग बैठे हुए हैं कि वो है, तब आप चंगाई पाएंगे, तब आशीष पाएंगे आप। Praise the Lord. इसलिए वो क्या कहता है, याकूब 1:9, वरन दीन भाई अपने उच्च पद पर गर्व करे। दीन भाई, प्रेज़ the Lord. धन्य है वो जो मन का दीन है। मत्ती 5:3 क्या कहता है? धन्य है वो जो मन का दीन है, क्योंकि वो स्वर्ग का अधिकारी होगा। आप अगर दीन हैं तो आपका पद ऊंचा है, क्योंकि आप स्वर्ग के अधिकारी हैं। आमीन। दीनता आप में कब आएगी? जब आप विश्वास के संग परमेश्वर के को स्वीकार करेंगे और आपके हर काम में विश्वास होगा। आपने जो मांगा है वो मुझे मिलेगा। Praise the Lord. अपने विश्वास में कमी मत आने दीजिए मेरे भाई। इसीलिए लिखा हुआ 10वां पढ़ो बेटा, 1:10।
और धनवान अपनी नीची दशा पर, क्योंकि वह घास के फूल की तरह जाता रहेगा।
और धनवान अपने हीन दशा पर। धनवान की हीन दशा क्या है? धनी का मतलब क्या है? यहां धन से क्या मतलब है? अगर आप ये विश्वास करते हैं कि आप बुद्धि में ताकतवर हैं, अगर आप अपनी बुद्धि पर विश्वास करते हैं, अगर आप अपनी शक्ति पर विश्वास करते हैं, अगर आप अपने धन पर विश्वास करते हैं, अगर आप अपने कॉन्टैक्ट्स पर विश्वास करते हैं, तो आपकी दशा हीन है। जैसे घास जल जाती है ना, वैसे ही आपकी शक्ति, आपका पैसा, आपके कॉन्टैक्ट्स ऐसे जल जाएंगे। मैं उसको जानता हूं, मेरे पास ये है, मेरे पास वो है, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, कुछ काम नहीं आएगा। सिर्फ प्रभु है जो आपके काम आएगा, सिर्फ प्रभु है और कुछ नहीं है। इसके लिए 12वां लिखा हुआ है, धन्य है वो मनुष्य जो परीक्षा में स्थिर रहता है, क्योंकि खरा निकलकर वो जीवन के उस मुकुट को प्राप्त करेगा जिसे प्रभु ने अपने प्रेम रखने वालों के को देने की प्रतिज्ञा की है। धन्य है वो जो परीक्षा में स्थिर रहता है। आप परीक्षा में स्थिर कैसे रहेंगे? जब आप विश्वास के संग अपना कदम बढ़ाएंगे।
Praise the Lord. परीक्षाएं कब आती हैं? परीक्षाएं क्या हैं? आपने जो मांगा है वो आपको ना मिले, वो आपके लिए परीक्षा है। आपकी परीक्षा क्या है? कि आपने जो मांगा है वो आपको नहीं मिल रहा है और आप परीक्षा में आ जाते हैं, अरे यार आज अगर ये नहीं मिला तो कल क्या होगा। यही तो परीक्षा है ना। मैं यही इसी परीक्षा कहते हैं ना। लेकिन धन्य है वो जो परीक्षा में स्थिर रहता है। वो कैसे रहेगा कि हमने मांगा है, आज नहीं मिला कोई बात नहीं, कल मिलेगा, कल नहीं मिला परसों मिलेगा। Praise the Lord. मैंने आपको क्या सिखाया था? 7:7 का, मत्ती 7:7 का, मांगते रहिए तो आपको मिलेगा, ढूंढते रहिए तो आप पाएंगे, खटखटाते रहिए तो आप खोलेंगे। Praise the Lord. ये बड़ी अच्छी बात अंकल पीजी वर्गीस ने बताई है। अंकल पीजी वर्गीस जो कि हमारे बहुत ही एक हमारे बड़े भाई की तरह हैं, हमारे पिता के समान हैं। मैं सुन रहा था और उन्होंने मुझे एक प्रचार में बताई, मांगते रहिए। आप पिता से मांग रहे हैं, अपने मांगने में संकोच मत करिए, आपके मांगने में विश्वास कम नहीं होगा। मांगिए, वो देने वाला है। Praise the Lord. वो देने वाला है। हालेलुया। आपके जीवन में परीक्षाएं क्यों आती हैं? क्योंकि आप खुद उन परीक्षाओं को लाने वाले हैं। 13वां पढ़िए, इसी का 13वां, याकूब।
जब किसी की परीक्षा हो तो वह यह न कहे कि मेरी परीक्षा परमेश्वर की ओर से होती है, क्योंकि न तो बुरी बातों से परमेश्वर की परीक्षा हो सकती है और न वह किसी की परीक्षा आप करता रहे।
हाँ हाँ, आमीन। जब आपकी परीक्षा हो तो यह मत कहिए कि परमेश्वर आपकी परीक्षा कर रहा है। नहीं, क्या यूसुफ ने कहा था कि परमेश्वर मेरी परीक्षा कर रहा है? 1 साल 2 साल नहीं, 12 साल वो जेल में रहा और उसने कोई गुनाह नहीं किया था। बिना गुनाह के वो सजा भुगत रहा था। लेकिन उसने ये कभी महसूस नहीं किया, ना ही उसने अंगीकार किया कि मेरी परीक्षा हो रही है। आमीन। 14वां पढ़िए, 14वां।
परंतु प्रत्येक व्यक्ति अपनी ही अभिलाषा से खींचकर और फंसकर परीक्षा में पड़ता है।
आमीन। आप अपनी अभिलाषाओं से खिंचकर परीक्षा में पड़ते हैं। यूसुफ के भाई परीक्षा में पड़ गए, क्यों? क्योंकि उनकी अभिलाषाएं गलत थीं। उन्होंने अपने भाई को बेच दिया, उन्होंने अपने बाप को झूठ कहा कि तेरा बेटा मर गया है।
उनकी अभिलाषाएं गलत थी, इसलिए जब वो 20 साल के बाद गए, मिस्र में गए, तो अपने भाई से आंखें नहीं मिला पा रहे थे। Praise the Lord. आप अपने वचनों पे ना चलकर आप परीक्षा में पड़ते हैं। परमेश्वर कहता है विश्वास कर, मैं हूं तेरे साथ। यशायाह 40 का पढ़िए, 40 का 31, यशायाह 40 का 31, 40 का 31।
परंतु जो यहोवा की बाट जोते हैं वे नया बल प्राप्त करते जाएंगे। वे उकाबों के समान उड़ेंगे, वे दौड़ेंगे और श्रमित न होंगे, चलेंगे और थकित न होंगे।
हाँ, आमीन। जो यहोवा की बाट जोहते हैं कि यहोवा हमें मिलेगा, जो ढूंढते और पाते हैं वो कभी भी थकेंगे नहीं, कभी भी नहीं थकेंगे। उकाबों की नाई, उकाब विपरीत दिशा में उड़ता है, हवा की विपरीत दिशा में चलता है वो, परंतु जो यहोवा की बाट जोते हैं वे नया बल प्राप्त करते जाएंगे। अगर आप परीक्षाओं में, विपत्तियों में, संकट में विश्वास के संग कदम बढ़ा के आगे चलते हैं तो आपका रोज नया बल मिलेगा, रोज नई शक्ति मिलेगी। और अगर आप विश्वास का उपयोग नहीं करेंगे तो आपका बल रोज कम हो जाएगा, रोज आपका बल कम हो जाएगा संदेह के साथ। अरे यार 2 दिन हो गए मैंने प्रार्थना की थी, नहीं हुआ, 3 दिन हो गए नहीं हुआ, चौथा दिन नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि आप विश्वास नहीं कर रहे, आप संदेह कर रहे हैं। आपने मांगा किससे? हेलो, किससे मांगा आपने? परमेश्वर से। वो जीवित है। Bible कहती है वो स्वर्ग में बैठा हुआ आपको देख रहा है। उसके दाहिनी ओर यीशु मसीह जो आपके लिए मर के जिंदा हो गया वो बैठा हुआ है, और वो अंधा नहीं है, बहरा नहीं है। Praise the Lord. आप नया बल प्राप्त करते जाएंगे, वो उकाबों की नाई उड़ेंगे, दौड़ेंगे आप। Praise the Lord. अगर आप विश्वास के संग जिंदगी जिएंगे तो आप चलेंगे नहीं, आप दौड़ेंगे। इसलिए मेरे भाई, विश्वास के साथ आप विश्वास को अपना आधार मानिए। कोई भी आप काम करिए, कोई भी प्रार्थना करिए, विश्वास करिए कि मैंने प्रभु से मांगा है वो होगा।
मैंने पिता के सामने प्रार्थना की है, मैंने यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना की है। Praise the Lord. मेरा अच्छा होगा। पॉजिटिव बोलिए अपने मन से, अपने मुंह से नेगेटिव शब्द मत बोलिए। आप नेगेटिविटी मत आने दीजिए। अच्छा ही होगा मेरा, मेरे बच्चों का अच्छा होगा, मेरे घर में निराशा जाएगी, आशा आएगी मेरे घर में। परमेश्वर की शांति मेरे घर का सिंहासन बनाएगी। आप नहीं जानते आपके बोलने में कितना सामर्थ्य है। अपने घर में पॉजिटिव चीज बोलिए, मेरा अच्छा होगा, मेरे बच्चों का अच्छा होगा। धन्यवाद परमेश्वर तूने मुझे चुना, धन्यवाद परमेश्वर तूने मुझे आशीष दिया। आमीन। शैतान कुछ नहीं कर सकता, प्रभु आपके साथ है। हालेलुया, आमीन। कितनों ने आज का वचन ग्रहण किया? आज से कोई भी काम आपके जीवन में आपका कर्म विश्वास के संग होना चाहिए। आप अपने ऑफिस जा रहे हैं, विश्वास के संग जाइए, वचन के अनुसार जाइए। अपना धंधा खोल रहे हैं, विश्वास के संग करिए, आज अच्छा होगा। लेकिन विश्वास के संग उसके आज्ञाओं पर भी चलिए जो वो कहता है। Praise the Lord. मैं विश्वास करता हूं कि आज का वचन आपके जीवन में अद्भुत आशीष लाया होगा। हालेलुया। मैं सामने वाले जो YouTube वाले हैं उनके लिए प्रार्थना करता हूं। पिता परमेश्वर धन्यवाद देता हूं आपके पवित्र सामर्थ्य नाम में अद्भुत शिफा परमेश्वर। जो भाई बहन देख रहे हैं परमेश्वर उनको आशीष दीजिए, उनका विश्वास और मुकम्मल हो, मजबूत हो और चट्टान की तरह मजबूत हो परमेश्वर। हालेलुया। हर कदम, हर कदम विश्वास के संग बढ़ाएं और आपका आशीष पाएं। वो देखें आपके चमत्कार को रोज अपने जीवन में होते हुए। यीशु मसीह के नाम से मांगता हूं, धन्यवाद देता हूं। प्रार्थना आपने सुनी और कबूल की। हम सब कहेंगे आमीन। प्रभु आपको आशीष दे। God bless you. Hallelujah.